हेलो जी, कैसे हो आप सब। jeewan beauty tips channel में मैं आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। आज आपके हाथों पैरों पर सालों से जमी हुई कालापन, dead skin, sun tan remove होने वाली है। आज आपके हाथों पैरों पर जादू होने वाला है। एक ऐसी ट्रिक मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जिसको लगाने के बाद आपके हाथ पैर दूध जैसे चमक उठेंगे। आपके साथ लाइव रिजल्ट मैंने शेयर किया है। इस रेमेडी को यूज़ करने से पहले आप मेरे हाथ देख सकते हैं कि कितने काले गंदे दिखाई दे रहे हैं। इसको यूज़ करने के बाद आप लाइव देखना कि मेरे हाथों पर कितनी अच्छी चमक आई है। छोटी सी वीडियो है, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करना वीडियो को, वरना आपको पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी। छोटा सा टब ले लीजिए या कोई बड़ा बाउल ले लीजिए जिसमें कि आपके हाथ पैर अच्छी तरह से डिप हो पाए। इसमें गर्म पानी ऐड कीजिए और आपको दो से तीन बूंदें इसमें ऐड करनी है ग्लिसरीन की, एक चम्मच रोज़ वाटर। नेक्स्ट हम जो हमारी स्किन पर ब्लीच का काम करता है वो चीज़ ऐड करनी है, जिसको ऐड करने से हमारी स्किन टाइट होती है, वाइट होती है, ब्राइट होती है, वो है जी लेमन जूस। आपको तीन से चार लेमन कट कर लेने हैं और इसका सारा जूस इस टब में ऐड कर देना है। ग्लिसरीन मैंने इसमें इसलिए ऐड की है कि जो हमारी स्किन होती है, कईयों की स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई होती है, इसको यूज़ करने से आपकी स्किन बिल्कुल भी ड्राई नहीं होगी। आपको सारे लेमन का जूस इसमें ऐड कर लेना है। अब आपको क्या करना है जी, अब आपको इसमें डालना है आधा चम्मच के करीब बेकिंग सोडा। कुछ व्यूवर्स ये कमेंट कर कर ज़रूर पूछेंगे कि दी हम बेकिंग सोडे की जगह पर बेकिंग पाउडर यूज़ कर सकते हैं, तो डियर आपको बेकिंग सोडा ही यूज़ करना है, बेकिंग पाउडर यूज़ नहीं करना है। अब आपके घर पर जो भी शैम्पू अवेलेबल है आप उसके दो चम्मच भरकर इस टब में ऐड कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं कि अगर आपके पास बॉडी वॉश है तो आप उसे यूज़ कर लीजिए, या फिर कोई भी बॉडी लोशन भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। दो चम्मच के करीब ऐड करने के बाद आपको अपने हाथों और पैरों को इस पानी में कर देना है डिप। आपको पाँच मिनट तक इसे ऐसे ही डिप कर कर रखना है। बहुत सारे व्यूवर्स, मोस्टली व्यूवर्स मेरे लड़कियां हैं, हाउस वाइफ्स हैं, वो कमेंट कर कर पूछती हैं कि दी ये रेमेडी हम अपने छोटे बच्चों की स्किन पर यूज़ कर सकते हैं कि नहीं। तो डियर, अगर आपका बच्चा दस से बारह साल का है उसके लिए कौन सी रेमेडी अच्छी है वो मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। जो रेमेडी मैं बनाती हूँ वो हंड्रेड परसेंट नेचुरल होती है। मैंने कई वीडियोस में बताया हुआ है कि ये रेमेडी आप अपने छोटे बच्चों की स्किन पर भी यूज़ कर सकते हैं। अब आपको पाँच मिनट के बाद अपने हाथों को बाहर निकाल लेना है और बाहर निकालने के बाद आपको क्या करना है जी, आपको लेना है कोई भी पुराना टूथब्रश।
टूथब्रश ले लीजिए और इससे अपने हाथों को रब कीजिए दो से तीन मिनट। नेल को अच्छी तरह से नेल्स की क्लीनिंग कीजिए। जो रेमेडी आपके छोटे बच्चों की स्किन पर सूट करती है वो ऑलमोस्ट मैं आपको बता ही देती हूँ। एक बात का ध्यान रखिए कि 10 से 12 साल के छोटे बच्चे अपनी स्किन का कलर चेंज करते ही रहते हैं। आप उनकी स्किन पर कोई भी चीज़ मत अप्लाई किया करें। अगर बच्चा 10 से 12 साल का बड़ा है तो आप अगर उनकी स्किन पर बहुत ही ज़्यादा कालापन आ गया है, सन टैन है, तो थोड़ा सा बेसन लेकर उसमें थोड़ा सा कच्चा दूध ऐड कर लीजिए, थोड़ा सा लेमन जूस मिक्स कर कर थोड़ी सी हल्दी ऐड कीजिए और उससे अपने बच्चों की स्किन पर धीरे धीरे पाँच मिनट तक स्क्रबिंग कीजिए और स्क्रब करने के बाद उनकी स्किन क्लीन कर लीजिए। ऐसा करने से भी उनकी स्किन बहुत ही जल्दी फेयर होगी, उनकी स्किन पर बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा। अब आपको क्या करना है जी, आपको लेना है एक लूफा। आपको लूफा लेकर जिससे कि हम स्किन नहाते टाइम यूज़ करते हैं या फिर कोई भी इस तरह का ले लीजिए आप जो भी बाथरूम में यूज़ करते हैं स्किन क्लीनिंग के लिए, उसको लेकर आपको दो से तीन मिनट हल्के हाथों से इस तरह से स्क्रब करना है अपनी फुल बॉडी पर। जो रेमेडी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, आप चाहे तो इसको अपने हाथों पैरों पर यूज़ कीजिए, जहाँ पर भी आपकी स्किन पर डार्कनेस आ गई है आप वहाँ यूज़ कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है जी, अपने हाथों को बाहर निकाल लेना है और आपको सबसे पहले नेल पेंट को रिमूव करना है। आपके हाथों पैरों पर नेल पेंट लगी हुई है तो उसको रिमूव कर दीजिए नेल रिमूवर की हेल्प से और अपने हाथों को वॉश कर लीजिए। अब हम बनाएंगे अपने हाथों पैरों के लिए स्क्रब। स्क्रब बनाने के लिए आपको लेना है एक बाउल, इसमें ऐड कीजिए दो से तीन चम्मच सूजी। आपको सूजी लेनी है जिसका हम हलवा बनाते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये वही सूजी है, ये आपकी स्किन पर मैच ही करता है। सूजी के दाने आपकी स्किन पर जितनी भी डेड स्किन है, आपकी स्किन पर धूल मिट्टी जमा हुई है, कालापन है, वो सारा गंदगी को रिमूव कर देता है और आपकी स्किन वहाँ से निकलती है चमकती हुई गोरी चिट्टी। तो आपको नेक्स्ट इसमें ऐड करना है थोड़ा सा दही। आपको दही ले लीजिए या फिर आप दूध ले लीजिए, दोनों में से एक चीज़ लेकर आपको इसका स्मूथ पेस्ट तैयार करना है। साथ ही इसमें ऐड करना है एक चम्मच के करीब गुलाब जल। गुलाब जल मैंने इसलिए ऐड किया है कि आपकी स्किन पर किसी भी तरह की हाथों पैरों पर बदबू है, स्मेल है, वो रिमूव हो जाए। साथ ही साथ गुलाब जल हमारी स्किन को टाइट करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास एलोवेरा जेल है तो आप ऐड कर लीजिए एक चम्मच के करीब। अगर आपके पास फ्रेश लीव वाला प्लांट है एलोवेरा जेल का तो आप उसकी जेल निकाल कर इसमें ऐड कीजिए और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। और इसको आपने अपने हाथों पैरों पर कैसे यूज़ करना है वो भी देख लीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, यूज़फुल लग रही है, पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। नीचे लाइक का बटन है, वीडियो को लाइक के बटन को प्रेस कीजिए। आपके एक एक लाइक से मुझे बहुत सारी मोटिवेशन सपोर्ट मिलती है। मेरे चैनल को अपना प्यार इसी तरह देते रहिए, मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए ताकि हम बहुत ही जल्दी वन मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लें। वो दिन मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा खुशी का दिन होगा फ्रेंड्स, ये सब और सब आपकी बदौलत ही हो सकता है। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अब आपको अपने हाथों पैरों पर इसे अच्छी तरह से लगा लेना है। मैंने अपने दोनों हाथों पर इसे अप्लाई कर लिया है। इसे अप्लाई करने के बाद आपको पाँच मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देना है और पाँच मिनट के बाद आपको धीरे धीरे मसाज करते हुए इस पैक को रिमूव कर देना है। जैसे जैसे पैक रिमूव होगा आपकी स्किन अंदर से एकदम से ग्लोइंग फेयर नज़र आनी स्टार्ट हो जाएगी। आपकी स्किन पर जितनी भी डेड स्किन होती है वो रिमूव हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि आपके हमेशा ही हाथ पैर इसी तरह के गोरे चिट्टे चमकते हुए नज़र आएँ तो आपको थोड़ी सी आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी। नेचुरल चीज़ें आपकी स्किन पर अपनी यूज़ कीजिए, अपने बालों पर नेचुरल पैक ही लगाएं। मैं हमेशा आपको यही सुजेस्ट करती हूँ कि आप नेचुरल चीज़ें यूज़ करके देखिए। एक तो आपकी स्किन को कभी भी कोई नुकसान नहीं होगा और दूसरा आप घर बैठे ही खुद अपने चेहरे पर, बालों पर वो चीज़ें अप्लाई कर पाते हैं और आपको उसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देखने को मिलता है। मेरे चैनल पर बहुत सारी वीडियोस मैंने अपलोड की हुई हैं, हेयर पैक, फेस पैक, आप उन वीडियोस को भी ज़रूर वॉच कीजिएगा। अब स्क्रब करने के बाद आपको अपने हाथों पैरों को कर लेना है वॉश, और वॉश करने के बाद आपको लगा लेनी है एलोवेरा जेल। अगर आप कोई body lotion body lotion use करते हो तो आप उसे भी अप्लाई कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एलोवेरा जेल ली है। एलोवेरा जेल लगाने के बाद मैं अपने हाथों पर लगाने वाली हूँ अपनी फेवरेट नेल पेंट। आप अपनी कोई भी फेवरेट नेल पेंट लगा सकते हैं। मैं एक बात आपको और यहाँ पर सुजेस्ट करना चाहूँगी कि आप हमेशा ही अपने हाथों पैरों के नेल्स पर नेल पेंट अप्लाई मत करके रखा करें। कभी-कभी नाइट टाइम नेल रिमूवर की हेल्प से नेल पेंट को रिमूव कर दें और नेक्स्ट मॉर्निंग आप दोबारा से नेल पेंट अप्लाई कर सकते हैं। तो डियर, आज की वीडियो कैसी लगी आपको? I hope कि आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगी, हेल्पफुल होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए। Thanks for watching, take care, bye bye.